तो आज हम बनाने जा रहे हैं बार्बीक्यू में सर्व के जाने वाली एक मॉस्ट फेमस रेसिपी जो कि काफी टेस्टी और काफी फेमस स्टार्ट अप है और ये स्टार्ट जितना टेस्टी है इसे बनाने का प्रोसेस और टाइम उतना ही कम लगता है तो आई ये शुरू करते हैं हमारा स्टार्ट जो की है मश्रूम गार्लिक चीज so तो आई ये शुरू करते हमारी चीजी गार्लिक मुश्रूम की रेसिपी तो सबसे पहले हम एक पैन में एक टेबल स्पून के आसपास बटर लेंगे और बटर को मेल्ट होने देंगे जैसे ही हमारा बटर मेल्ट होना स्टार्ट कर देता है इसके अंदर डालेंगे हमें दस से बारा बारिक कटे हुए लेसुन और लेसुन को इतना पकाएंगे कि इसका कच्छा पंदूर हो जाए लगबग एक से दो मिनट तो आज की जो हमारी रेसिपी है मुस्टली फाइव स्टार ओटल में सर्व की जाती है जे स्टार्टर और बार्बी क्यूनेशन जैसे जो ब्रैंड है रेस्टोरेंट जो बॉफे प्रोवाइड करते हैं मुस्टली से रेसिपी को यूज़ करते हैं स्टार्टर के लिए तो काफी अच्छी रेसिपी है एक बार जब हमारे गर्लिक ब्राउम ओना स्टार्ट हो जाते हैं तो इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे हमारी मश्रूम और मश्रूम को भी हम थाड़ा पका लेंगे तो यह काफी एजी मेकिंग और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है मश्रूम को मलगबग एक से दो मिनट लिए पकाएंगे जब तक कि मश्रूम अपना पाने रिलीज नहीं कर देता एक बार जब हमारा मश्रूम पाने रिलीज कर देता है और स्टेज पर हम इसमें डालेंगे हाफ कप के आसपास मिल्क आप चाहें तो इसमें तीन बड़े चमच क्रेम का भी यूज कर सकते हैं लेकिन मैं इसे थोड़ी देर मिल्क में पकाता हूं जैसे कि इसका टेस्ट काफी अच्छा आता है और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चीज क्यूब जैसे कि हमें कद्दू कस कर लेंगे जो कि हमारे रेसिपी को एक चीजी टेस्ट देगा और यही तो हमारी रेसिपी चीजी गर्लिक मश्रूम और इसे अच्छे से मिलाएंगे लगबग एक से दो मिनट के अंदर यह हमारा पकना स्टार्ट हो जाएगा और इसे के साथ हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून काली मिल्च अकॉर्डिंग टेस्ट नमक और यही आमारी रेसिपी है काफी इजी मेकिंग रेसिपी और काफी अच्छा स्टार्टर जो कि किसी पार्टी में आपको अगर को स्टार्टर बनाना हो और जल्दी हो तो इस रेसिपी का यूज कर सकते हैं तो लगबग एक से दो बाल में ही चीज और मिल्क के कारण हमें एक स्मूथ और क्रीमी ग्रेवी मिल जाती है और लास्ट में हम इसके उपर थोड़ा सा ओरीगानो डालेंगे और साथ में डालेंगे थोड़े चिली फ्लेक्स और यह हमारा स्टार्टर अब पूरी तरीके से त्यार है गार्लिक मश्रूम चीजी यह आप कह सकते हैं चीजी गार्लिक मश्रूम तो यही थी हमारी आज की रेसिपी आई होप आप लोगों को अच्छे लगी होगी और आप इस रेसिपी को आज ए स्टार्टर जो ट्राइ करना क्योंकि काफी एजी मेकिंग और काफी टेस्टी रेसिपी है झाले झाले